Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर वन। तो ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि find the curved surface area and total surface area of a cylinder, the diameter of whose base is seven centimetre and height is sixty centimetre. तो अब देखिए हमारे पास जो है यहाँ पर दे दिया है diameter दे दिया है Base का सेवन सेंटीमीटर, तो हम Radius निकाल लेंगे और height निकाल लेंगे। देखिए Cylinder के केस में हमेशा आपको देखना है कि Cylinder का Radius और height मालूम है कि नहीं। यदि आपको पता रहेगा, ठीक है, क्या Radius और height, तो आप उसका surface area, curve surface area, total surface area या फिर एरिया ऑफ द Base कुछ भी फाइंड कर सकते हैं उसका। ओके, तो यहाँ पर सब दे ही दिया सब कुछ। चलिए हम उसका यूज़ करते हैं और सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन। तो पहले लिख लें यहाँ पर कि given that, given that radius of the cylinder equal to क्या हो जाएगा, diameter अपान टू। Diameter दिया हुआ है तो diameter में यदि हम टू से डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा सेवन अपान टू, मीन्स आ जाएगा radius seven upon two centimetre. हम सेवन अपान टू ही रख, रखेंगे यहाँ पर, थ्री पॉइंट फाइव भी लिख सकते हैं लेकिन इतना ही रखेंगे, इतना सेंटीमीटर। ओके, अब क्या करना है, height भी लिख लेंगे यहाँ पर, and height and height height of the cylinder is equal to sixty centimetre. Okay, तो हमें पूछ रहा है क्या curved surface area, तो हम यहाँ पर अभी इसलिए यूज कर लेंगे curved surface area, curved surface area of the cylinder is equal to क्या फॉर्मूला होता है, हम जानते हैं two pi r, two pi r into h means two pi r h. तो यहाँ पर टू इंटू पाई की वैल्यू देखिए यदि नहीं दिया है तो आप हमेशा बाय डिफॉल्ट twenty two by seven use करेंगे, ठीक है। यदि पाई की वैल्यू कुछ दिया रहेगा थ्री पॉइंट वन फोर ऐसा दिया रहता है, यदि ट्वेंटी बाई सेवन नहीं दिया रहेगा तो थ्री पॉइंट वन फोर दिया रहेगा तो उसका यूज करेंगे, ठीक है। तो two into twenty by seven into r, r की वैल्यू सेवन बाई टू हो जाएगी यहाँ पर, इंटू एच, height कितना है सिक्सटी सेंटीमीटर, सिक्सटी यूज कर लेंगे। देखिए सेवन से ये सेवन कैंसिल हो जाएगा और टू से ये टू वन टू और ये हो जाएगा इलेवन से। ओके, अब नीचे कुछ नहीं बचा डिनोमिनेटर में क्योंकि इतना अपन वन इतना अपन वन होगा। अब ऊपर जो बचा हुआ है उसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स और सिक्सटी सिक्स टू जा क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ टू यहाँ हो जाएगा ट्वेंटी टू, मीन्स ये टू इंटू इलेवन इंटू ये बचेगा मतलब सिक्सटी, और यहाँ पे हो जाएगा सिक्स टू जा ट्वेल्व हो जाएगा ना, तो इसको कर लीजिए वन हंड्रेड ट्वेंटी, यहाँ से मल्टीप्लाई करके पहले इंटू इलेवन बचा, अब यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लीजिए तो इसको हम आगे लिख लेते हैं, ये आ जाएगा आपका इलेवन जीरो जा जीरो, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू का two, two carry over, eleven zero one, eleven और टू थर्टीन, one thousand three hundred twenty क्या आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर। आपको यूनिट का ध्यान रखना है कि सेम यूनिट में आप सॉल्व कर रहे हैं कि नहीं, तो आर और एच दोनों का यूनिट हमने क्या लिया था सेंटीमीटर में, तो बिल्कुल ही इसका जो curved surface area आएगा वो भी सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा, डेफिनेटली आप यहाँ पर लिख लेंगे। तो ये आपका पहला आंसर है। अब निकालना है total surface area, तो also total surface area of the cylinder is equal to क्या हो जाएगा, two pi r in bracket r plus h. ठीक है, हमने ये कैसे निकाला, देखिए टू पाई आर स्क्वायर होता है एरिया ऑफ द Base, मतलब दोनों बेसेस का जो है ये एरिया होता है, प्लस curved surface area को हम जब ऐड कर देते हैं curved surface area को, तब निकलता है ये total surface area, और इसी में से टू पाई आर कॉमन ले लिए तो आर प्लस एच बच गया। ये फॉर्मूला है एक तरह से, आप इसको रट सकते हैं, इसको याद कर सकते हैं ताकि डायरेक्टली आप यूज कर सकें। तो ये हो जाएगा टू इंटू पाई की वैल्यू हो जाएगी twenty two by seven into R की वैल्यू आपको यहाँ पर सेवन बाई टू दिया हुआ है, बिल्कुल हमने निकाला है यहाँ पर, और आर की वैल्यू आपको सेवन बाई टू है प्लस एच की वैल्यू है सिक्सटी। ठीक है, तो अब जाएगा सेवन और सेवन जो है वन वन से कैंसिल हो जाएंगे और टू वन या टू और यहाँ भी कट जाएगा ये इलेवन, तो अब बचेगा आपको टू ट्वेंटी टू यहाँ बचेगा, मल्टीप्लाई कर देंगे तो केवल ट्वेंटी टू बचेगा, और इन ब्रैकेट यहाँ पे क्या होगा अपन वन करके एलसीएम ले लेंगे तो टू हो जाएगा एलसीएम यहाँ पर, और टू से यहाँ पर यदि हम करेंगे तो मिलेगा आपको वन हंड्रेड ट्वेंटी और one hundred twenty, one hundred twenty seven मिल जाएगा। ठीक है, और टू वन जो टू और यहाँ पे कटेगा तो क्या हो जाएगा इलेवन आ जाएगा, और इलेवन से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे वन ट्वेंटी सेवन में, तो कैसे करेंगे सेवन का सेवन रखेंगे, सेवन और टू को ऐड कर देंगे नाइन हो जाएगा, फिर टू और वन को ऐड करेंगे थ्री हो जाएगा, और फिर वन को वैसे ही रखेंगे, तो one thousand three hundred ninety seven centimetre square. This will be the area of total surface area of the cylinder. ये दोनों आंसर्स आपके हैं। Thank you so much for watching, bye.